नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे शौचालय करते समय हमारा मुख किस दिशा की ओर होनी चाहिए। ऐसे तो सभी लोग जानते आए हैं कि पूर्व दिशा की ओर मलमूत्र नहीं त्याग करना चाहिए। मलमूत्र त्याग करने की सही दिशा क्या है? सूर्योदय से पूर्व हमें किस दिशा की ओर मुख करके शौचालय करना चाहिए और सूर्योदय के बाद अर्थात दिन में, क्योंकि आज के समय में लोग सुबह सूर्योदय से पूर्व जाने वाले बहुत कम लोग हैं। अधिकतर लोग जो है दिन में ही शौचालय में बैठते हैं। तो दिन में शौचालय अगर करते हैं तो उसकी दिशा कुछ और हो जाती है और सूर्योदय से पूर्व जो है वो कुछ और होती है। तो इस पर बात करेंगे। प्राचीन समय में लोग जो है शौचालय घर के अंदर निर्माण नहीं करते थे, मतलब विधान ही ऐसा नहीं था, रूल ही ऐसा हमारे यहाँ नहीं था कि घर के अंदर में, चूँकि शौचालय जो है घर में निगेटिव ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत है। गलत एनर्जी जो आपके घर में फैलती है, जिसके कारण घर में जो है बहुत तरह के रोग व्याधि, मुख्य रूप से जो है समस्या क्या उत्पन्न होता है, शारीरिक समस्या और दूसरी आर्थिक समस्या। शारीरिक समस्या में आती है कि रोग उत्पन्न होना, व्याधि उत्पन्न होना, अस्वस्थ रहना, आलस्य शरीर में आना, इस प्रकार का चीज़ें देखने को मिलती है। और शास्त्र में जो मना किया गया था कि सूर्य की ओर मुख करके आप मलमूत्र त्याग ना करें, उसके पीछे क्या कारण था? तो जो व्यक्ति अगर सूर्य की तरफ, पूरब की तरफ मुख करके मलमूत्र त्याग करते हैं, चाहे दिन में या सुबह में या जब भी, सूर्य जिस भी दिशा में हो, तो ये शास्त्र के अनुसार बिल्कुल अनुचित है। क्योंकि ऐसे व्यक्ति को अंत समय में, मतलब जब उनका अंत आता है तो शारीरिक कष्ट का सामना करना पड़ता है। चलिए, आज का विषय हमारा कुछ और है, हम इस पर बात करते हैं। वर्तमान समय में लोग जो है छोटे से स्थान पर, छोटे से घर में, जैसे क्वार्टर सिस्टम आ गया है, फ्लैट सिस्टम आ गया है, भूमि का मूल्य अतिरिक्त अत्यधिक बढ़ गया है, तो घर के अंदर में ही सब कुछ एडजस्ट करना पड़ता है। डायरेक्शन की बात हो तो हम तो पूर्व में वीडियो में बता चुके हैं, आप देख सकते हैं। और वर्तमान समय में लोग समय और परिस्थिति के अनुसार कार्य करते हैं। टॉपिक बहुत छोटा है, दो लाइन में हम इसे खत्म कर देंगे। शास्त्र में कहा गया है कि सूर्य उदय से पूर्व, ध्यान दें, सूर्य उदय से जो पूर्व होता है, हमें दक्षिण दिशा में मुख करके शौचालय में बैठना चाहिए। क्या आप देखेंगे, खास करके प्राचीन समय में, आज के समय में लोग इतना ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन अगर आप किसी वास्तुशास्त्री के पास जाइएगा तो वो आपको उत्तर मुंह करके शौचालय बैठाने की सलाह दे देंगे। सूर्योदय से पूर्व आपको दक्षिण दिशा में मुख करके शौचालय जाना है और सूर्योदय के बाद आपको उत्तर दिशा में मुख करके शौचालय में बैठना है। तो सूर्योदय से पूर्व होता क्या है कि सूर्योदय से पूर्व जो हमारे यहाँ की पृथ्वी पर चलने वाली ऊर्जा होती है, हवाएं होती है, उसके हिसाब से शास्त्र ये तय किया था। और वर्तमान समय है कि सूर्य उदय से पूर्व बहुत कम लोग ही जाते हैं। आज के समय में भाग दौड़ की जीवन में लोग देर से उठना, नौ बजे उठना, दस बजे उठना, रात में कार्य करना, बहुत तरह की बातें हैं। सबकी अलग अलग समस्याएँ होती है अलग अलग इच्छाएँ होती है। इसलिए आज के समय में जो आप देखिएगा, मॉडर्न समय में अगर कोई वास्तुशास्त्री बतलाता है तो वो उत्तर दिशा की ओर मुख करके आपका टॉयलेट सीट को बैठवा देते हैं। वो बताते कुछ नहीं है, लेकिन उत्तर दिशा की ओर बोल देंगे ये उत्तर दक्षिण ठीक है। तो ये उत्तर दक्षिण क्यों होती? तो आपने जान लिया कि दिन में उत्तर की ओर क्यों बैठाया जाता है। क्योंकि सूर्य का जो डायरेक्शन होता है वो पूरब से दक्षिण होते हुए पश्चिम चला जाता है, तो इसलिए वो उत्तर दिशा की ओर आपका मुख कर देते हैं कि वो सूर्य की दिशा में ना हो। शास्त्र में ये स्पष्ट कहा गया है, हालाँकि लोग धीरे धीरे इसे वर्तमान समय में जान रहे हैं कि। और दूसरा है कि मल मूत्र का वेग तो आपको कभी नहीं रोकना चाहिए, नहीं तो पेट संबंधी समस्याएँ लोगों को उत्पन्न होता है। अब है कि दिन में आपको कोई मूत्र विसर्जन भी कर रहे हैं तो उसे कम से कम इस दिशा का ध्यान रखना चाहिए कि सूर्य की ओर मुंह करके आप कहीं भी, घर से बाहर भी लोग होते हैं कि मूत्र के लिए इधर उधर चले जाते हैं। ऐसे तो आजकल प्रचलन में आ गया, लोग खड़े खड़े मूत्र विसर्जन करते हैं, ये तो बिल्कुल शास्त्र के अनुसार गलत है। हालाँकि कुछ लोगों की समस्या हो सकती है कि वो सही से बैठ नहीं सकते हैं, या फिर वर्तमान समय में ऐसे कपड़े लोग पहन रहे हैं कि बैठकर संभव नहीं है। तो सूर्य की ओर मूत्र जो है विसर्जन बिल्कुल ना करें, ये शास्त्र के सर्वथा अनुचित है। तो आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में अन्य बातों पे हम बात करेंगे। जिन शौचालय किस दिशा में बनाना चाहिए, बहुत प्रश्न ये भी उठता है, तो इसके लिए हम पूर्व में वीडियो बना चुका हूँ और आगे भी बनाऊंगा, आप इसे देख सकते हैं। आज के अंक में इतना ही, धन्यवाद।